Hello my dear friends, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं wealth pool. दोस्तों, इस चैनल पर हम share market में बिगनर्स को होने वाली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के वीडियोस बनाते हैं। साथ ही share market के बेसिक लर्निंग वीडियोस भी इस चैनल पर हम रेगुलरली अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो wealth pool चैनल को Subscribe कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक demat account से दूसरे demat account में shares transfer कैसे करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपका demat account एक बैंक अकाउंट की तरह काम करता है। जैसे आप अपने पैसों को एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हो, वैसे ही आप अपने शेयर्स को भी एक demat account से दूसरे demat account में ट्रांसफ़र कर सकते हो। यह बहुत ही आसान है। यह बहुत ही ज़रूरी हो जाता है जब आप एक डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट से दूसरे में जाते हैं। दोस्तों, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स और on market and off market transaction पर मैंने एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है। आई बटन में या वीडियो के एंड में आपको वह वीडियो मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, जिससे आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे, जो कि बहुत ही आसान शब्दों में अच्छे से समझाया हुआ है। जब आपका पहले से एक demat account होता है और आप दूसरे ब्रोकर के demat account में लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किए हुए शेयर्स को ट्रांसफ़र करके उन्हें लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो। इसके लिए आपको शेयर सेल करने की जरूरत नहीं होती। जो ये shares transfer करने की प्रोसेस है, ये प्रोसेस अलग-अलग ब्रोकर्स के लिए थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है, लेकिन ओवरऑल प्रोसीजर सब ब्रोकर्स के लिए सेम रहता है। दोस्तों, शेयर्स को एक demat account से दूसरे demat account में ट्रांसफ़र करने की दो प्रोसेस होती है, जिसमें एक प्रोसेस Online होती है और दूसरी प्रोसेस offline होती है। सबसे पहले हम बात करते हैं कैसे हम Online एक demat account से दूसरे demat account में shares transfer कर सकते हैं। इसके लिए आपको फाइव स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले आपको सी डी एस एल की वेबसाइट पर जाना है और वहां पर आपको रजिस्टर Online पर क्लिक करके खुद को रजिस्टर करना है। स्टेप नंबर टू, उसके बाद वहाँ फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म को आपको अच्छे से रीड करके जो उस फॉर्म में रिक्वायर्ड डिटेल्स है उन्हें फिल करके उस फॉर्म में आपके डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स को सबमिट करना है। यह फॉर्म आपको ऑल demat account वाले ब्रोकर को सबमिट करना है। स्टेप नंबर थ्री, सबमिट करने के बाद आपकी वेरिफिकेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद आप अपने फ्यूचर ट्रांसफ़र के लिए अलाउ कर दिए जाएंगे। स्टेप नंबर फोर, इतनी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर एक पासवर्ड भेजा जाएगा। Step number five, password submit करके लॉगिन करने के बाद आप जो shares transfer करना चाहते हो उन्हें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो Online प्रोसेस थी और offline प्रोसेस के लिए क्या करना पड़ेगा यह भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आपको Online या offline जो भी प्रोसीजर आसान लगे आप उस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। और offline प्रोसीजर के बाद मैं आपको ShareTransfer के चार्जेस के बारे में डिस्कस करूंगा। तो चलिए offline प्रोसीजर को देखते हैं। offline प्रोसीजर में भी आपको पाँच स्टेप फॉलो करनी है।
Step number one, offline shares transfer करने के लिए आपको अपने पुराने ब्रोकर की वेबसाइट से डीआईएस फॉर्म डाउनलोड करके उसे फिल करने के बाद अपने पुराने ब्रोकर को offline सबमिट करना पड़ेगा। डीआईएस की फुल फॉर्म होती है डेबिट इंस्ट्रक्शन स्लिप। साथ ही आप जो ShareTransfer कर रहे हो उस कंपनी का आईएसआईएन आपको यूज करना है। आईएसआईएन का मतलब होता है इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये आईएसआईएन नंबर आपको सीडीएसएल की वेबसाइट पर मिल जाएगा। इसके लिए आप गूगल पर आईएसआईएन नंबर सर्च टाइप करके सर्च कीजिए, यह आपको एनएसडीएल की वेबसाइट पर ले जाएगा या आपको एनएसडीएल की वेबसाइट पर जाना है। यहाँ इस बुक में आपको आईएसआईएन और कंपनी नेम दिया हुआ है। जैसे कि मैं यहाँ कंपनी नेम में रिलायंस सर्च करता हूँ। उसके बाद सर्च पर क्लिक कीजिए, फिर आपको ये पेज ओपन होगा। आप यहाँ से आईएसआईएन डिस्क्रिप्शन पढ़ करके आपने जो शेयर्स बाई किया है उसके सामने आईएसआईएन नंबर दिया हुआ है, इसे नोट कर लीजिए। आईएसआईएन कोड 12 डिजिट का कोड होता है। आपने जो सिक्योरिटीज बाई की है जैसे कि funds, equities, bonds, stocks etcetera, वह आईएसआईएन डिस्क्रिप्शन में सर्च कर लीजिए। स्टेप नंबर टू, उसके बाद क्लाइंट आईडी की जरूरत पड़ेगी जो कि 16 डिजिट का कोड होता है। क्लाइंट आईडी आपको रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर मिल जाएगी। स्टेप नंबर थ्री, अब आपको SharesTransfer का मेथड सेलेक्ट करना है। इंटर डिपॉजिटरी या ऑफ market ट्रांसफर में से आपको ऑफ market ट्रांसफर को सेलेक्ट करना है। अगर आप इंटर डिपॉजिटरी से ShareTransfer करना चाहते हो तो आपको इंटर डिपॉजिटरी के कॉलम को सेलेक्ट करना है। Step number four, DIS slip भरने के बाद आपको अपने सिग्नेचर करके अपने पुराने ब्रोकर को सबमिट कराना है। Step number five, DIS slip अपने ब्रोकर को देने के बाद ब्रोकर से रिसिप्ट ले लीजिए। ये सब आपको अपने ब्रोकर के ऑफिस में जाकर करना है। तीन से पाँच दिन के वर्किंग डे में आपका पुराना ब्रोकर आपके पुराने demat account से शेयर्स को नए ब्रोकर को नए demat account में ट्रांसफर कर देगा। अब हम बात करते हैं ShareTransfer करने के क्या चार्ज लगते हैं। जो आपका करंट ब्रोकर है वह इस प्रोसीजर के लिए आपसे कुछ चार्जेस लेगा। ये चार्जेस रेट अलग-अलग ब्रोकर्स के लिए अलग-अलग होती है। आप अपने ब्रोकर की वेबसाइट पर जाकर उनके चार्जेस रेट पता कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किए हुए वीडियोस कम टाइम के होते हैं ताकि आपको कम टाइम में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाए और आपका कीमती टाइम खराब ना हो। दोस्तों, अगर आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में बेस्ट फाइनेंशियल बुक सजेस्ट की हुई है। अगर आप उन्हें पढ़ना चाहते हैं तो आप बाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा वीडियोस में लगाए गए एफर्ट्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए wealth pool चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, अगर आपका फ्रेंड या फैमिली मेंबर share market में इन्वेस्ट करके इनकम का सोर्स बढ़ाना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन करने की लिंक दी हुई है। वहां पर फ्री में एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। और अभी स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें एंजल ब्रोकिंग की A I base, A R Q prime की वन मंथ की फ्री मेंबरशिप मिलेगी। ए आर क्यू प्राइम के बेनिफिट्स जानने के लिए वीडियो के एंड में डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही पावरफुल कंटेंट के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।